बात परते हैं इसमें मैंने आपको बताया था कि इस चार्ट में हम इंटर्नल इंवार्मेंट और एक्सर्नल इंवार्मेंट का क्लासिफिकेशन को समझें यह classification इस तरीके से है कि first of all आते हैं हम internal environment internal environment में again जिन्होंने पिछला लेक्चर अगर नहीं अटेंड दिया पिछला लेक्चर को नहीं देख पाई है तो उनके लिए मैं बतानू कि internal environment में जिते भी practice है वो controlable practice है और उसे business या उसे company या firm अपने control में रखते हैं यह control कर सकते हैं तो उसे हम controlable practice कहते हैं internal environment के अंदर में आने वाले जितने भी practice है अब one per one हम यह समझते हैं कि इसमें कौन कौन से practice आ रहे हैं जिसे हम control कर सकते हैं और ऐसे परीखने से आपको नहीं समझ में आएगा जब इसको explain कर देगे तो आपको clear हो जाएगा कि हां यह practice इस तरीके से हम control कर सकते हैं पहला है financial resources financial resources सबसे पहला जब हम company की शुलबार करते हैं तो हमको capital की जरुरत होती है हमें finance के जरुरत होती है एक बड़ी company डाले वाला व्यक्ति सारा पैसा आपी जेव से कभी नहीं लगाता है clear वो कभी ना कभी उसको loan देना पड़ता है clear financial resources ऐसे हैं कि इसका अगर utilization अगर यह सोच लिया गया business businessman ने तो वो fund को कभी भी अच्छे से नहीं रह कर पाएगा जितना भी पैसा उसने loan में लिया है उसका with interest उसको pay भी करना और plus अपना profit भी उस business firm से निकालना पस्ट अपार उसको यह बास सबसे आदा दिमाग में रहने चलेए तो financial resources हमारी strength भी बन सकता है अगर हमने उसको अच्छे से utilize किया utilize करने का मतलब कि जो भी नो लिया उसको अच्छे से utilize किया फुड़ा cycle बनाया उससे अपना profit भी gain कर लिया अपने workers की salary भी हमने निकाल लिया और plus अपने कुछ maintenance की जो खर्चे होते हैं भी हमने निकाल लिये सही से utilize ना की जाए माल लिजे हमने कुछ सोचा कि नया equipment ले लेते हैं नई opportunity है कुछ नया market में आ रहा उसको adopt कर लेते हैं बिना आपने budget और बिना financial resources की analysis किये बिना तो ये चीज हमारी आगे चलके weakness बन सकती है कैसे बन सकती है माल लिजे अगर जो हमने opportunity नई दी या नए market में जो भी हमारी problem आ रही है जो भी हमारी नए market में जो भी हमारी opportunity आ रही है उसको हमने अच्छे से analyze नहीं किया research नहीं किया और उसको हमने adopt कर दिया तो अगर वो success हो जाता है तो वो हमारी strength बन जाएगा हमारे profit gain करेगा बट अगर वो success नहीं होता है market उसको adopt नहीं करता है market का adopt करने का मतलब गया है customer adopt नहीं करता है customer को नहीं समझता है उसको नहीं अच्छा लगा product तो वही चीज़ आपकी weakness बन जाएगा तभी पैसा आपका लगा होगा जो भी cost आएगी वो हमारी डूब जाएगी और हमें पूरा जिससे आप सरने सुक्छा था उससे हमको profit gain नहीं होगा पहले चीज़ फिनाइसर्स दूसरी चीज़ आती है हमारी physical and human resources physical and human resources भी हमारे strength भी है यह भी हमारे control में these are manpower human resources क्या है it is man manpower manpower क्या है कि हम जब शुरू करते हैं तो हम उसमें कई तरीकी के workers रखते हैं कुछ unskilled workers रखते हैं जिने हम particular labors करते हैं तो सिर्फ labor का काम करते हैं they don't know how to use the equipment they don't know how to go to the machinery and all या अगर printing का काम हो रहा है तो उसमें कैसे करना they are simply unskilled workers उने सिर्फ अपने काम से मतलब है तो कुछ unskilled workers रखते हैं कुछ trained workers रखते हैं और कुछ हमारे professional workers भी होते हैं तो यह भी हमारे control में है कि हम किस तरीके के workers को अपने firm में रखते हैं और कैसे यह human resources यह physical human resources हमारे control में रहते हैं और यह हमारी strength भी बचाते हैं और weakness भी हो सेते हैं दूसरा अता है तीसरा अता है objective of business objective of business क्या है कि हमारा business का objective क्या है सिर्फ business को हम शुरू करते हैं और profit gain के लिए चले that is not possible और वो करना भी नहीं चाहिए क्योंकि हमने आपको फिश्रेल एक्शन में ही बताया कि यह old concept था कि हम से profit gain करने के लिए ही business शुरू करते थे अब business का कोई objective होता है main objective है कि हमें अपने country की financial position strong करना पहला main objective business का यह होना चाहिए दूसरा objective उसका यह होना चाहिए कि society का development होना चाहिए clear तीसरा उसका यह होना चाहिए उससे जादा से जादा employment generate हो जिसे पर रखता income भी बढ़ सकते इस धरीगी कि तमाम objective हमारे business के यह भी हमारे control में है यह controllable factors है कि हम क्या objective लेके चलते हैं यह हम control कर सकते ना मानिजिए आपने कोई objective बनाया कि पर फस्टेयर में आपको 80% मार्स आने है तो यह आपके control में है कि आप उसको कैसे अच्छे रखते हो ठीक है अब आप 80% सोच के बैढ़ गए आपने महनत नहीं की तो यही factor आपका uncontrollable factor हो जाएगा और exam time में आपको लगेगा कि बस सब की से तरह पास हो जाएगा यह बहुत है तो in the same way कि objective of business भी हमारा जो है controllable factor है और इंटार environment में आता है दूसरा आता है आपका fourth point है that is managerial policy managerial policy अगर बहुत जादा flexible होती है तो हम company को हुद अच्छे से run नहीं कर पाते हैं कही agility की भी जरूरत होती है कही flexibility की भी जरूरत होती है it is just like managerial policy time to time flexible हो सके उसमें flexibility कितनी होनी चाहिए कि अगर कोई अचानक से scenario में कोई present scenario में अचानक से को change आ जाए तो हम उसको change करके अपनी policy सही से रख सके एकदम rigid policy नहीं बनानी चाहिए नहीं तो हम उसको survive आगा चलके नहीं कर सकते then आता है moral and commitment moral and commitment for what it is for HR HR क्या है हमारा human resources moral and commitment of HR यानि कि human resources के लिए हमारा क्या commitment है उनके बटी हमारा क्या model है यह भी हमारे controllable factors है और यह भी हमारा internal environment में आता है किस दवीके से अगर हमारा commitment से workers काम कराना है तो वो कपनी भी बहुत नौम रख तक हमारी company के साथ work नहीं करेंगे एक मैं एक तो frustrated होंगे और फिर वो काम शोड़के चले दाएंगे अगर हम moral और commitment में रखें कि हम उनके उनकी भी standard of living को बढ़ाएं साथ में जो हमारे साथ जुड़े हैं हमारा परिवार है उनका पूरा ध्यान रखें तो वो भी पूरे अपना अच्छे से अच्छा performance देंगे और अगर workers अच्छे से अच्छा performance देंगे तो एक company और उच्छ तर जा सकती है फिर आपने नेक्षा का working conditions it is very important working conditions अगर अच्छी होती है बहुत जादा pressurize करके अगर आप काम नहीं कराते हो तो performance हमेशा अच्छा आता है क्योंकि हम किसी को freedom देते हैं कि ठीक है आप अपने हिसाब से थोड़ा सा आपका performance अच्छा होना चाहिए हमें उससे मतलब है हमाई result अच्छा आना चाहिए प्रेशराइज करके किसी को काम कराने से हमें performance अच्छा नहीं रहता है तो यह आता है यह भी controlable factors में यह इंधरन इंवार्मेंट में की आता है फिर आता है आपका brand and corporate image हमने पहले भी बताया आपको कि business का मतलब सिर्फ profit gain नहीं है अब business का मतलब है कि customer को जादा से जादा अपने सार जोड़ना और अपनी market share value को भी maintain रखना तो यहाँ पर brand and corporate image भी हमारे controlable factors में अच्छी quality देंगे हमाई कंपनी की goodwill अगर अच्छी होगी तो corporate image भी हमारे नाम से जानत रहेगा ठीक है तो यह भी हमारा internal environment के factors है next आता है labor management relationship आपको मैंने lecture 1 में भी इसना एक example दिया था कि labor management relationship अच्छा होना चाहिए तो वो company की बहुत बड़ी strength बन सकता है क्यों क्योंकि वो अगर अच्छे से दोनों के बीच के relationship अच्छे होगे तो lockdown की समस्या या जोंके sorry lockout की समस्या भी खतम हो जाएगी यानि ही जो तालबंदी होती है जो strikes होती है वो कम होगी और अगर वो कम होगी तो हम उस समय को जाधा से जाधा विच्छ करके और जाधा अच्छे से अच्छे performance करवाके अपनी कमपनी वो अच्छे standard तर लेगा सकते है तो आधा है आधा है आपका technological and R&D capabilities बार बार बोड़े है technological and R&D capabilities आधा का मत्तब है research and development research and development बैने characteristics में भी आपको लिखाया था innovation and research ये business का characteristics है उसी को internal environment में अगर देखा जाए कि से एक बार business को शुरू करके अगर उसी इस तर पर चला जाएगा तो हम बहुत जादा आगे बहुत लौग रग तक सभाई नहीं कर सकते हैं हमें हमेशा market में आने वाली new technology को adopt करना चाहिए और continuation में research और development होते रहने चाहिए इससे कि हम अपनी capabilities को पहचान सके और उनको और आगे बढ़ा सके निक्स लास्ट इसका point आता है promoter's vision promoter's vision का मतलब इसे हम हिंदी में कहते हैं प्रवर्दकों की सोच प्रवर्दकों की सोच का मतलब अगर हमारे जो officers हैं या जो board of directors हैं उनका vision अच्छा होगा सोच अच्छी होगे या दूरदर्शी होगे तो वो company में या funk में आने वाली threat को या opportunity को पहले से analyze कर सकते हैं और उसको अपने लिए उस हिसाब से use कर सकते हैं तो यह हमारा in general environment में आता है clear फिर आता है आपका किसी के आगे external environment these are uncontrollable practice इसको हमें again two parts में divided क्या है that is micro or operating environment और भूचना है macro और general environment बहुत ही ध्यान से इसको और बहुत ही carefully आप इसको clear करेंजे कि da manjee ikki micro k euro operating क्यों कहते है और और अंचको जणरल क्यों कहते है इसके दो नाश्य है किसी इडि़िए नाफ ना रखने जाते हैं उसका और पोई-ता कोई मतलब होता है clear दो तो माइक्रो और ओपरेंटिंग Aquí in purchase ये सारे factors हमारे operating आते हैं यानि business जिनके through operate होता है business जिनके through operate होता है इसलिए इसे हम micro या operating environment कहते हैं फिर आता है हमारा micro ये general environment ये general factors है इन पे तो हमारा कोई भी control कभी भी नहीं होता है बस जैसे-जैसे हमारे सामने circumstances को हम वैसे इसuyu सब्तुनांद ए सफक्राइब estás or half-date दिया चैकर जार USSR sa चैए लिए अगर उसको सब्सक्राइब करना ओने आजड़ को जया जाएगे ने Hampshire इससे हमारे बिसमें कर सकते हैं इसमें कौन कौन से प्रैक्टिस आते हैं नम्बर वन है हमारा suppliers जिसे हम हिंदी में पूर्थी करता कहते हैं Suppliers वो होते हैं जो की हमें raw materials supplier है अगर हम एक supplier पर depend रहेंगे तो ये हमारी वेस ही नहीं होगा हमें हमेशा multiple suppliers रखने चाहिए क्यों अगर एक supplier है अगर fully reliable है तो तो आप अगर अपना stock कम रखेंगे तो आपकी cost कम आएगी लेकिन अगर वो reliable नहीं है तो उसकी वज़े से आपको stock ज्यादा रखना पड़ेगा और आपकी cost भी उसकी वज़े से बढ़ जाएगी तो इसलिए suppliers का multiple होना हमेशा जरूरी होता है क्योंकि मान दीजे किसी supplier के साथ कि as a human being क्योंकि वो भी human being है उसके साथ भी कोई समस्या हो सकती है अगर वो supply नहीं कर पाता है तो हमारा company का जो operation है वो affected नहीं होना चाहिए इस वज़े से हमें हमेशा multiple suppliers के थूँ चलना चाहिए clear नेट चाहता है आपका customers this is the most important factor of the operating environment clear कि अगर operating environment में अगर हम किसी ज़ए किसे customers को अपने साथ जितना जादे जोड़ेंगे customers को जैसे जो चीज चाहिए उसके recording चलेंगे तो वो हमारे operation को और अच्छे से बढ़ाएगी जितने जादा customer जोएगे वो दिना ही जादा brand और corporate image हमारी company की और जादा बढ़ेगी और goodwill और जादा बढ़ेगी और goodwill और जादा बढ़ेगी